राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, सावन शिवरात्रि के अगले दिन सावन अमावस्या होती है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। उदय तिथि के हिसाब से इस बार सावन माह की अमावस्या 28 जुलाई दिन गुरुवार को है। सावन अमावस्या को हरियाली अमावस्या भी कहा जाता है। हरियाली अमावस्या के दिन भगवान शिव माँ पार्वती का पूजन करना चाहिए। ऐसा करने से जीवन में सुख समृद्धि आती है। इस दिन तुलसी और पीपल के पेड़ के पूजन करने का भी विधान है। इस दिन विधि विधान से पूजन करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और पितरों का आशीर्वाद मिलता है। हरियाली अमावस्या के दिन पौधे लगाने का भी विशेष महत्व होता है। कहते हैं जो लोग जीवन में धन दौलत और सुख समृद्धि की कामना करते हैं, उन्हें इस दिन आंवला, तुलसी, बेलपत्र और केले के पेड़ लगाने चाहिए और उन पेड़ों का संरक्षण करना चाहिए। इस दिन पितरों के नाम से भी पौधे लगाए जाते हैं। ऐसा करने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। इस दिन सुबह किसी पवित्र नदी में स्नान करें। अगर ऐसा संभव नहीं हो तो घर में ही साफ जल से स्नान करना चाहिए। अगर आपके यहाँ गंगा जल है तो स्नान के पानी में थोड़ा सा गंगा जल अवश्य ही डालें। अमावस्या पर पितरों के नाम से दान पुण्य अवश्य ही करना चाहिए। ऐसा करने से पितृ खुश होते हैं और अपना आशीर्वाद देते हैं। मान्यता है कि मृत्यु के बाद आत्माएं पितृलोक पहुंचती हैं। यह आत्माओं का अस्थायी निवास होता है और जब तक उनके भाग्य का अंतिम फैसला नहीं होता, उन्हें वहीं रहना पड़ता है। इस दौरान उन्हें बहुत सी पीड़ा सहनी पड़ती है, क्योंकि वे स्वयं कुछ भी ग्रहण करने में समर्थ नहीं होते। अमावस्या के दिन इन आत्माओं के वंशज, सगे संबंधी या कोई परिचित उनके लिए श्राद्ध, दान और तर्पण करके उन्हें आत्म शांति दिला सकते हैं। पितरों की शांति के लिए किए जाने वाले दान, तर्पण, श्राद्ध आदि के लिए यह दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन पितरों की आत्मा की शांति के लिए उपवास करें और गरीब व्यक्ति को दान दक्षिणा दें। रुद्र, अग्नि और ब्राह्मणों का विधि विधान पूजन करके उन्हें उड़द, दही और पूरी आदि का नैवेद्य अर्पित करें और स्वयं भी इसका सेवन करें। शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग का जलाभिषेक अवश्य करें। अमावस्या के दिन व्रत करने का भी विधान है। मान्यता है कि जो व्यक्ति इस दिन व्रत करता है उसके जीवन की समस्त अभिलाषाएं पूर्ण हो जाती हैं। इस व्रत में नमक का सेवन नहीं किया जाता। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अमावस्या पर करने वाले कुछ बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं। इन उपायों को करने से भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। पितृदोष और शनि दोष से मुक्ति मिलती है। पितृदोष पितृ आशीर्वाद में बदल जाता है।
अमावस्या पर सुबह स्नान करने के बाद एक लोटे में शुद्ध जल लें। जल में थोड़ा सा गंगा जल मिलाएं। इसमें अब दो पुष्प डालें और थोड़ा सा गुड़ डालें। गुड़ ना हो तो थोड़ी सी शक्कर डालें और थोड़े से साफ किए हुए काले तिल भी डालें। अब इस जल को आप पितरों का ध्यान करते हुए सूर्यदेव को अर्पित करें। जल चढ़ाने के बाद भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी को प्रणाम करें, पितृदेव को प्रणाम करें और उनसे अपनी सभी गलतियों की क्षमा मांगें। पितरों से प्रार्थना करें कि वह आपकी सभी गलतियों को माफ़ करें और पितृदोष से आपको मुक्ति दें। और भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी से प्रार्थना करें कि वह आपके सभी पितरों की आत्मा को शांति दें। इस उपाय को करने से पितृदेव प्रसन्न होते हैं और पितृदोष से मुक्ति मिलती है। अमावस्या पर खीर और अन्य पकवान बनाकर भगवान जी को भोग लगाना चाहिए। भोग लगाने के बाद सबसे पहला भोजन निकालकर गाय को, दूसरा कौवे को और तीसरा भोजन कुत्ते को अवश्य ही देना चाहिए। ऐसा करने से आपको पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। गौ माता में तैतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है। गौ माता की सेवा करने से सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद तो प्राप्त होता ही है, साथ ही पितरों की भी कृपा प्राप्त होती है। अमावस्या पर आटे में थोड़े से काले तिल मिलाकर उसकी रोटी बनाकर गौ माता को खिलाएं। ऐसा करने से पितरों की कृपा प्राप्त होती है और पितृदोष से मुक्ति मिलती है। साथ ही धन की देवी माँ लक्ष्मी की कृपा से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। काले तिल की रोटी गौ माता को खिलाने से पितृदोष के साथ साथ शनि दोषों से भी मुक्ति मिलती है, क्योंकि काले तिल शनि देव को बहुत प्रिय हैं और गौ माता को काले तिल की रोटी खिलाने से शनि देव प्रसन्न होते हैं। अमावस्या के दिन पीपल के वृक्ष का पूजन अवश्य ही करना चाहिए। पीपल के वृक्ष में भगवान विष्णु का वास होता है और अमावस्या के दिन पीपल के वृक्ष में पितृदेव और शनिदेव का भी वास माना जाता है। अमावस्या के दिन पीपल के वृक्ष का पूजन करने से पितृदेव, शनिदेव और भगवान विष्णु जी की कृपा प्राप्त होती है। पितृदोष से मुक्ति पाने के लिए अमावस्या की शाम को पीपल के वृक्ष के नीचे एक शुद्ध घी का दीपक अवश्य जलाएं और शनि दोष से मुक्ति पाने के लिए अमावस्या की शाम को पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दिया जलाएं। इससे पितृदेव और शनिदेव दोनों ही प्रसन्न होते हैं और पितृदोष और शनि दोष से मुक्ति मिलती है।
इस दिन पीपल के वृक्ष के नीचे कुश के आसन पर बैठकर ओम एम पितृदोष शमन ह्री ओम स्वधा मंत्र का एक, तीन या पांच माला का जाप करें। यदि आप ऐसा करते हैं तो भी आपको पितृदोष से मुक्ति मिल जाएगी। इस दिन पीपल वृक्ष की परिक्रमा करने का भी विशेष महत्व होता है। अमावस्या के दिन पितृदोष से मुक्ति पाने के लिए और भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त करने के लिए आप दो जनेऊ लें और एक जनेऊ को अपने पितरों के नाम पर पीपल के वृक्ष के नीचे रखें और दूसरे जनेऊ को भगवान विष्णु का नाम लेते हुए पीपल के वृक्ष को अर्पित करें। इसके बाद पीपल के वृक्ष की 108 बार परिक्रमा करें। इसके बाद कोई भी सफ़ेद रंग की मिठाई पीपल के वृक्ष को अर्पित कर दें। इस उपाय से आपको अवश्य ही लाभ प्राप्त होगा। अगर आपके घर के आसपास पीपल का वृक्ष ना हो तो पितरों की कृपा प्राप्त करने के लिए आप बट के वृक्ष का पूजन करें, क्योंकि बट के वृक्ष में पितरों का वास माना जाता है। बट के वृक्ष का पूजन करने के लिए आप अमावस्या के दिन एक लोटे में कच्चा दूध लें, उसमें थोड़े से काले तिल डालें। अब इसे आप बट के वृक्ष पर चढ़ाएं। ऐसा करने से आपको पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। अमावस्या के दिन किसी पवित्र नदी में काले तिल डालकर पितरों का तर्पण अवश्य ही करना चाहिए। ऐसा करने से भी आपके पितृदोष में कमी आएगी। इस दिन पितरों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए आपको एक ब्राह्मण को भोजन अवश्य ही कराना चाहिए। इसलिए किसी ब्राह्मण को आदर के सहित भोजन का निमंत्रण दें और उसे भोजन कराने के बाद उसे वस्त्र और अपने सामर्थ्य के अनुसार दक्षिणा अवश्य दें। ऐसा करने से पितृदोष में कमी अवश्य ही आएगी। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए अमावस्या के दिन कोड़ी या फिर अपंग को आप भोजन कराएं या फिर भोजन दान में दें। ऐसा करने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं और शनि दोष से मुक्ति मिलती है। पितृदोष से मुक्ति पाने के लिए अमावस्या के दिन किसी निर्धन व्यक्ति या ब्राह्मण को या किसी सुपात्र को आप सात प्रकार के अनाज और तिल से बनी चीजों का दान अवश्य करें। ऐसा करने से आपको पितृदोष से मुक्ति मिल जाएगी। शनि दोष से मुक्ति पाने के लिए अमावस्या के दिन शनि देव से संबंधित चीजें आप किसी जरूरतमंद व्यक्ति को दान करें, जैसे कि जैसे कि काले उड़द, काले तिल, काले कपड़े, काला छाता।
सरसों का तेल आदि। शनिदेव से संबंधित चीजें दान करने से शनिदेव की कृपा से शनि दोषों से मुक्ति मिलती है। अमावस्या के दिन पितृदोष से मुक्ति पाने के लिए और पितरों की कृपा आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी का पूजन करना चाहिए, क्योंकि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी को ही पितृदेव माना जाता है। और शनिदेव से संबंधित सभी दोषों से मुक्ति पाने के लिए शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए अमावस्या के दिन ज़्यादा से ज़्यादा बजरंगबली का पूजन करना चाहिए, क्योंकि शनिदेव ने खुद कहा है कि जो व्यक्ति बजरंगबली का पूजन करेंगे और जिन पर बजरंगबली की कृपा होगी उन्हें मेरा कोई दोष नहीं लगेगा। अमावस्या पर बजरंगबली का पूजन करने से शनिदेव प्रसन्न होते हैं और शनि दोषों से मुक्ति मिलती है। अमावस्या पर पितृदोष और शनि दोष से मुक्ति पाने के लिए ये आसान से उपाय अवश्य ही करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।